कैसे हैं आप? आप सभी का PARIHAR IAS ACADEMY में स्वागत है। तो आज हम जानेंगे एक इंग्लिश का प्रयोग जो कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आप ये वीडियो पूर्णतः देख लिए तो मेरी गारंटी है कि ये आपको जीवन भर कभी नहीं भूलेगा ये प्रयोग। और लगभग लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, चाहे यूपीएससी हो, एसएससी हो, बैंकिंग हो, रेलवे हो, कोई भी एग्जाम, सभी में ये पूछा जाता है। और आप कोई बोर्ड का एग्जाम भी दे रहे हैं उसके लिए भी ये बेहद इंपॉर्टेंट है। और इन सबको भी अलग कर दीजिए तो इसके बारे में जानना आपके लिए अत्यंत आवश्यक है। तो देखिए, हम जानेंगे प्रयोग LITTLE, A LITTLE और काहे का THE LITTLE. काहे का प्रयोग LITTLE, A LITTLE और THE LITTLE. तो LITTLE, A LITTLE, THE LITTLE होता क्या है, हम एक एक करके क्रमशः जानेंगे, फिर हम तीनों का एग्जाम्पल के साथ आपको अच्छे तरीके से बताएंगे। ये मेरी गारंटी है कि आप वीडियो अगर पूरा देखेंगे तो बेहतरीन, जिसे आप कह सकते हैं कि अच्छे तरीके से आपको ये पूरा लेक्चर समझ में आएगा। तो ध्यान दीजिएगा कि हम पहले देखेंगे आपका LITTLE, ठीक है, क्या देखेंगे? LITTLE. तो इसमें हम LITTLE में, LITTLE का मतलब क्या होता है, LITTLE, LITTLE का मतलब क्या होता है, नो या नॉट या नेवर। नो, नॉट या नेवर, या आप इसे कह सकते हैं नगण्य, ना के बराबर। ये ऑलरेडी इसे आप क्या बोल सकते हैं, तो LITTLE क्या है, LITTLE is used with uncountable noun. क्या लिखेंगे आप, LITTLE is used, note down करते चलिएगा, LITTLE is used with uncountable noun. जो LITTLE का प्रयोग होता है वो अनकाउंटेबल नाउन के साथ होता है। अनकाउंटेबल नाउन मींस जिसे आप गिन नहीं सकते हैं, ठीक है ना, तो जिसे आप क्या कर सकते हैं, गिन नहीं सकते हैं। तो LITTLE is used with uncountable noun. और समझिएगा, आपको सीधे तौर पे बता दूं, LITTLE का मतलब ही होता है ना के बराबर, नगण्य। तो LITTLE is a negative word, LITTLE is a negative word. क्या लिखेंगे आप, सेकंड नंबर लिखिएगा इसी में, LITTLE, LITTLE is a negative word. मतलब ये क्या है, ये ऑलरेडी LITTLE जो है तो नकारात्मक शब्द है, ठीक है, नकारात्मक शब्द है। मतलब अब समझिएगा, जब LITTLE ऑलरेडी नकारात्मक शब्द है तो क्या इसके साथ हम नॉट का प्रयोग करेंगे? नॉट का प्रयोग होगा? नहीं होगा। नो का प्रयोग होगा? नहीं होगा। नेवर का प्रयोग होगा? नहीं होगा, क्योंकि LITTLE का ही मतलब होता है ना के बराबर, ना के बराबर, नगण्य, इसी को है ना। तो इसलिए अब ऑलरेडी नगण्य इसका मतलब होता है, फिर से आप नॉट लगा देंगे, ऐसा नहीं करना है आपको, ठीक है ना। तो LITTLE आप समझिएगा कि इसका क्या मतलब होता है, नगण्य या ना के बराबर। तो LITTLE is a negative word, क्या है ऑलरेडी ये क्या है, निगेटिव वर्ड है। अब देखिए कि इसका प्रयोग हम बताए हैं आपको, मैं बताया हूं कि इसका प्रयोग काहे के साथ करते हैं, अनकाउंटेबल नाउन के साथ। LITTLE का प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के साथ कहते हैं। लेकिन अगर कहीं दिया है LITTLE बॉय, LITTLE बॉय, तो समझिएगा LITTLE क्या दिया है, बॉय, तो LITTLE यहां पर, ये LITTLE यहां पर एडजेक्टिव है, ये LITTLE यहां पर एडजेक्टिव है और ये बॉय यहां पर नाउन है। तो समझिएगा ये मतलब LITTLE का मतलब ये यहां पे ना के बराबर ये वाला LITTLE नहीं है, शब्द भले ही एक है, लिखा L I double T L ही है, लेकिन इस LITTLE का मतलब क्या होता है, इस LITTLE का मतलब सूक्ष्म होता है, मतलब बहुत छोटा। तो आप इस LITTLE का मतलब क्या लिखिएगा, सूक्ष्म लिखिएगा। और ये क्या है का प्रयोग, मतलब एक छोटा सा, इतना बड़ा, इतना सा बच्चा, तो जो ये है तो LITTLE बॉय, तो ये शब्द दूसरा है। और ये जो मैं आपको बता रहा हूं कि LITTLE, तो ये इसका अर्थ होगा ना के बराबर। तो ये कभी-कभी अलग चीजों का प्रयोग हो जाता है, तो इसमें ध्यान मत दीजिएगा कि ये काउंटेबल नाउन के साथ आप प्रयोग कर दिए। जैसे बॉय, बॉय को, बॉय क्या है, काउंटेबल है, मतलब बच्चों की संख्या आप गिन सकते हैं, एक पंक्ति में खड़े कर दीजिए, आप बच्चों को गिन लेंगे कि यहां पर कितने बच्चे खड़े हुए हैं। लेकिन आपको अगर शुगर गिननी हो, शक्कर कितने हैं, चावल की संख्या, पल्सेस की संख्या गिननी हो, तो क्या ये काउंटेबल नाउन के अंतर्गत आएगा? नहीं आएगा। वो क्या होगा, अनकाउंटेबल नाउन के अंतर्गत आएगा। लेकिन यहां पे ये एक प्रकार का अपवाद है, आप इसको इसमें नहीं लीजिएगा कि अपवाद ना कहिए आप इसे, बल्कि आप ये कहिए कि अलग ही चीज है। LITTLE बॉय, यहां पे LITTLE एक एडजेक्टिव है, ठीक है ना, तो ये अलग चीज है। तो इस LITTLE का मतलब LITTLE बॉय है, लेकिन आपका इस LITTLE का प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के साथ होगा, जिसे आप गिन नहीं सकते हैं। जैसे आप एक दूसरा उदाहरण आपको बता देता हूं, जैसे हम ये वर्ड लिखते हैं M I N U T E, minute.
मिनट, एक ये क्या है, ये समय की इकाई है। क्या है की इकाई है? समय की यूनिट है, ठीक है, जो है समय की यूनिट है मिनट। लेकिन इसी मिनट को हम अगर माइन्यूट पढ़ते हैं, क्या बोलेंगे? माइन्यूट। माइन्यूट जब बोलेंगे तो ये इस माइन्यूट का मतलब हो जाता है सूक्ष्म। बर्ड वही है, M I N U T, M I N U T. तो एक जगह होता है समय की इकाई, एक का मतलब मिनट, मतलब समय की इकाई। अगर इसे हम माइन्यूट बोल देंगे तो ये क्या हो जाएगा? माइन्यूट मतलब होता है सूक्ष्म, ठीक है ना। तो इस चीज का विशेष ध्यान दीजिएगा। तो यहां पे हम क्या LITTLE का प्रयोग देखेंगे, है ना। तो ये आप ध्यान रखना है। तो LITTLE, ये वाला LITTLE जो होते हैं, कभी A LITTLE boy countable noun के साथ जहां पे होता है वो अलग चीज होती है, लेकिन जो ये LITTLE का प्रयोग होता है जिसका मतलब नगण्य होता है, तो इसमें इसका मतलब प्रयोग हमेशा अनकाउंटेबल नाउन के साथ होता है। ध्यान रखिएगा, अनकाउंटेबल नाउन मतलब जिसे हम गिन नहीं सकते, जिनकी संख्या असंख्य होती है या बहुत सारी होती है, जिसे आसानी से गिना नहीं जा सकता है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल आप लिखिए, I know, I know little, I know little about her. I know, I know, मैं, अब LITTLE का मतलब ये क्या है? ना के बराबर, नेवर कहिए, ना के बराबर। I know little about her, मैं उसके बा-, उसके मतलब I know, मैं उसके बारे में नहीं जानता, मतलब ना के बराबर, ये मतलब जानता ही नहीं है ना, ना के बराबर। LITTLE यहां लग गया, मतलब LITTLE लग गया मतलब ना के बराबर। I know मतलब जो है मैं अबाउट हर मतलब उसके बारे में ना के बराबर जानता हूं, मैं फिर जानता ही नहीं हूं, है ना। I know little about her. अब देखिए अगर यहीं पे आपका लिख दिया जाए I, I don't know, I don't know little about her, about her, I don't know little about her, तो क्या ये सही होगा? I don't know little about her. अब देखिए LITTLE का मतलब ऑलरेडी नगण्य होता है और आप ऊपर से लगा दिए डोंट, मतलब ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव, गलत, ये सेंटेंस गलत होगा, ये सेंटेंस सही होगा, क्योंकि यहां पे LITTLE का मतलब ऑलरेडी नगण्य होता है, तो ये यहां पे डोनट, don't लगाने की कोई जरूरत ही नहीं है, इसका मतलब ऑलरेडी होता है नगण्य। तो आप इस चीज को विशेष ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब मैं अगला बताता हूं आपको, अब अगला, आशा करता हूं कि ये LITTLE आप समझ में आ गया होगा। अब देखिए, आप देखिए A LITTLE, क्या देखेंगे? A LITTLE. A LITTLE का मतलब क्या होता है? A LITTLE का मतलब होता है थोड़ा सा। कैसा? थोड़ा सा, मतलब कुछ, ठीक है ना, थोड़ा सा। A LITTLE का मतलब क्या होता है? थोड़ा सा। अब इसमें क्या लिखेंगे? ये एक कैसा होता है, जो A LITTLE होता है, a little is a positive word. Positive word क्या है ये? इसमें ये निगेटिव वर्ड नहीं है, ये पॉजिटिव वर्ड है, मतलब इसमें ना के बराबर मात्रा नहीं है, मतलब थोड़ी सी मात्रा इसमें है, ये ना के बराबर नहीं है, ठीक है ना। तो इसमें थोड़ा सा LITTLE, A LITTLE का मतलब होता है थोड़ा सा, तो ये क्या है, एक, ये एक पॉजिटिव वर्ड है। अगर ये पॉजिटिव वर्ड है तो आप इसके साथ नॉट का प्रयोग या नो का प्रयोग कर सकते हैं, नॉट का प्रयोग कर सकते हैं। इसके साथ आप नॉट का प्रयोग क्या कर सक-, कर सकते हैं, ठीक है ना। अब जैसे उदाहरण, I don't know a little, I don't know a little, a little about, है ना, a little about her, I don't know a little about her, मैं उसके बारे में इतनी सी भी, मतलब थोड़ा सा भी, A LITTLE मतलब थोड़ा सा भी, A LITTLE मतलब थोड़ा सा भी। अब यहां do not, don't लग गया, मतलब मैं उसके बारे में थोड़ा सा भी नहीं जानता। I do, I don't know a little about her, मैं उसके बारे में कितना, मतलब थोड़ा सा भी नहीं जानता, ठीक है ना, थोड़ा सा भी, A LITTLE लग गया, थोड़ा सा भी नहीं जानता। यहां पे आप डोंट लगा सकते हैं क्योंकि ये एक पॉजिटिव वर्ड होता है, मतलब थोड़ा सा लगा है इसलिए ये पॉजिटिव वर्ड है, तो पॉजिटिव वर्ड है तो इसके साथ आप नॉट लगा सकते हैं, लेकिन LITTLE के साथ आप नॉट यहां नहीं लगा सकते क्योंकि LITTLE एक ऑलरेडी निगेटिव वर्ड है। तो A LITTLE आप क्या सक-, कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव वर्ड है, इसके साथ आप नॉट का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है ना। तो I don't know a little about her, ठीक है। और आप क्या लिख सकते हैं, आई, ठीक है, I am a little sorry, I am a little sorry. देखिए मतलब I am, मैं क्या करता हूं, मतलब मैं थोड़ा सा दुखी हूं, मैं थोड़ा सा, I am a little sorry, मैं थोड़ा सा, LITTLE A LITTLE लग गया मतलब थोड़ा सा। तो मैं देखिए क्या है, I am a little sorry मतलब मैं दुखी हूं लेकिन थोड़ा सा दुखी हूं, A LITTLE. लेकिन अगर यहीं पे होता I am little sorry, I am little sorry, मैं जितनी भी गलती हुई, मान लीजिए आप PARIHAR IAS ACADEMY Priya coaching centre में आप पढ़ रहे हैं और आपके साथ मारपीट हो गई है ना, आप पिट गए, अगर आप ये कह रहे हैं कि I am LITTLE sorry, मतलब मैं बिल्कुल भी दुखी नहीं हूं, मैं पिट गया लेकिन मुझे बिल्कुल भी दुख नहीं है पिटने का, बिल्कुल भी अफसोस नहीं है, लेकिन I am a little sorry, I am a little sorry मतलब मैं पिटा, जो मैं पिटा हूं उसके बारे में थोड़ा सा अफसोस है, थोड़ा सा दुख है, ठीक है। तो I am a little sorry. अब इसके साथ आप ये भी लगा सकते हैं, क्योंकि पॉजिटिव वर्ड है, इसके साथ आप नॉट भी लगा सकते हैं। आई क्या लिख सकते हैं आप इसमें, लिख सकते हैं I am not, I am not a little sorry, a little sorry, I am not a little sorry मतलब मैं जो है, है ना, बिल्कुल भी, मतलब मैं जो है थोड़ा सा भी दुखी नहीं हूं, थोड़ा सा भी, यह A LITTLE लगा है मतलब थोड़ा सा भी, I am not a little sorry, मैं थोड़ा सा भी दुखी नहीं हूं, यह चीज हो गया, ठीक है। अब यहां भी आपको समझ में आया, A LITTLE मतलब कुछ मात्रा, ना के बराबर नहीं, मतलब थोड़ा सा ज्यादा, तो A LITTLE आप यहां पे आप लगा सकते हैं, ठीक है। अब अगला प्रयोग जो चलता है तो LITTLE मतलब ना के बराबर, A LITTLE मतलब थोड़ा सा। अब देखिए, अब अगला प्रयोग जो है अपना THE LITTLE है ना, जो THE LITTLE है, तो इसका मतलब क्या होता है, जो थोड़ा सब, जो थोड़ा सब मतलब जो भी थोड़ा सा है वो उतना, मतलब पूरा पूरा जो भी है उसमें पूरा। अगर आपके पास थोड़ा, जो आपका मान लीजिए कुकर में चावल रखा हुआ है, अगर थोड़ा सा चावल है तो आप पूरा खाए, है ना, जितना भी है उतना ही में सब, उतना ही में पेट भर जाएगा आपका, उतना ही मान लीजिए, है ना, जितनी भी मात्रा है उतने में सब, मतलब ये पूरे एक ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है, एक पूरे समूह को व्यक्त करता है। जो आपका THE LITTLE है वो पूरे समूह को रिप्रेजेंट करता है। जैसे मान लीजिए कोई एक क्या है, माई, मान लीजिए एक ग्लास है, ठीक है, ये क्या है, एक आपकी ग्लास है। ग्लास में अगर मान लीजिए यहां कुछ बूंद पानी भरा हुआ है, कुछ बूंद पानी भरा हुआ है, तो आप कहेंगे, है ना, इसमें कितना पानी है, LITTLE वाटर, है ना, क्या है, LITTLE वाटर है। लेकिन अगर थोड़ी मात्रा में कुछ और पानी है ना, थोड़ी मात्रा में पानी भरा है, तो यहां क्या आप लगाएंगे, A LITTLE, मतलब A LITTLE वाटर, थोड़ा सा पानी। ग्लास में कितना है, A LITTLE वाटर। लेकिन अगर आप यहां पे, है ना, THE LITTLE लगा दें, मतलब THE LITTLE, तो मतलब इस ग्लास में जैसे मान लीजिए यहां तक पानी है तो वो सब उतना ही पूरा, जितना है उतने में, ठीक है, जितना है उतना ही में सब। अगर यहां तक होता तो उतना पूरा, यहां तक है तो इतना पूरा, अगर यहीं तक है तो इतना ही में पूरा। तो जो थोड़ा जितना भी है, अगर मान लीजिए यहां भी होता ना तो उतना ही यहां से यहां तक उतना ही पूरा, ठीक है। तो जो थोड़ा सा भी है उसमें से पूरा पूरा, ये नहीं कि उसमें से भी आप जितना भी है, उसका कहने का मतलब है अगर आपके पास पांच रुपए है तो आप पांच ही दे दो, लेकिन पांच ही दो, चार नहीं, पांच ही दो। अगर आपके दस है तो दस दो, अगर आपके पास एक है तो एक ही दे दो, अगर आपके पास चार है तो चार ही दे दो, लेकिन जितना है पूरा दे दो, ठीक है ना। ये नहीं कि आप चार है तो सौ रुपए ला के दो, ऐसा नहीं है, जितना है उतना ही पूरा, ठीक है। तो ये चीज का आपको प्रयोग करना है। जैसे आपको THE LITTLE के लिए जैसे आपको दे दिया जाए I drank the little, I drank the little water there, there in the glass. I drank the little water there in the glass. मैं मतलब पी गया पानी, जितना भी मतलब पानी था ग्लास में। I drank मतलब मैं पी गया, THE LITTLE water मतलब जितना भी, जो थोड़ा सा था सब, जो थोड़ा सा था सब, water there in the glass, इस ग्लास के अंतर्गत है ना, इस ग्लास के अंतर्गत जितना भी पानी था मैं वो पूरा पी गया। I drank the little water there in the glass. I drank the little tea, यहां पे ये भी लिख सकते हैं, I drank, I drank the little tea there in the cup. I drank the little milk there in the glass. कुछ भी आप कह सकते हैं, तो ठीक है ना। तो मतलब जितना था उसमें से आपका क्या पूरा पूरा। तो आप क्या समझिएगा, आप सीधे भाषा में आप जान लीजिए कि जो LITTLE, A LITTLE और THE LITTLE होता है, जो LITTLE, A LITTLE और THE LITTLE होता है, तो LITTLE इसका मतलब ऑलरेडी होता है ना के बराबर या नगण्य, और ये एक निगेटिव वर्ड होता है, और इसमें इसका प्रयोग अनकाउंट, मतलब प्रयोग तो देखिए इन तीनों का अनकाउंटेबल नाउन के साथ करेंगे। कैसे, किसके साथ, अनकाउंटेबल, जिसे हम गिन नहीं सकते हैं, ठीक है ना। तो इसका मतलब होता है नगण्य, A LITTLE मतलब थोड़ा सा और थोड़ा सा, और इसका मतलब जो थोड़ा सा, जो थोड़ा सब है ना, जो भी थोड़ा सा है वो उसमें से भी पूरा पूरा। तो LITTLE, A LITTLE और THE LITTLE. तो इस प्रकार जैसे मैं एग्जांपल बताता हूं, There was, there was, आप देखिएगा, there was dash water which I drank. ठीक है, करने का प्रयास करिएगा। और एक एग्जांपल लिख लीजिए, I drank fill in water there in the bottle. फिर लिख दीजिएगा I don't need your help. समझिएगा, अब यहां पे क्या होगा, there was dash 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 water which I drank. अब समझिए क्या होगा, there was water which I drank, मतलब इसमें जो भी क्या था, वाटर था, विच आई ड्रैंक, मैं उसे पी गया। मतलब कैसा वाटर था, थोड़ा सा पानी था। यहां पे क्या होगा, A LITTLE होगा, मतलब देयर वाज, यहां पर जो थोड़ा सा पानी था उसे मैं पी गया। आप अपने से करने का प्रयास करिएगा। I drank fill in the blank water there in the bottle, मतलब आई ड्रैंक वाटर। अब क्या लगेगा, आई ड्रैंक वाटर, मैं पानी पी गया। देयर इन द बॉटल, जो भी, जो भी इस बॉटल में था, मतलब THE LITTLE, यहां क्या लगाएंगे, THE LITTLE, मतलब मैं वो सब पानी पी गया जितना बॉटल के अंतर्गत था। और यहां पे I don't need your, I don't need your. अब देखिए यहां पे क्या लगेगा, A LITTLE, A LITTLE क्यों लगेगा, अब देखिए यहां पे डोंट लगा है, तो डोंट अगर लगा है, निगेटिव लगा है, तो निगेटिव में क्या LITTLE का प्रयोग होगा, LITTLE का प्रयोग होगा? कभी नहीं हो सकता, क्योंकि ये ऑलरेडी एक निगेटिव वर्ड है। तो अगर यहां LITTLE लगा जाता तो अगर LITTLE तभी यहां पे लगता अगर ये डोंट नहीं होता। अगर डोंट लगा है तो ये पॉजिटिव, अगर यहां डोंट लगा है तो यहां पे पॉजिटिव वर्ड लगेगा, मतलब A LITTLE लगेगा। तो LITTLE नहीं लग सकता क्योंकि ये निगेटिव वर्ड है। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए, और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको ये कितना समझ में आया है। ठीक है ना, अपनी प्रतिक्रिया दें। धन्यवाद।